अच्छा, एक आखिरी सब चीज़ों पे हम लोग आए कि कांग्रेस कह रही है कि हम, जैसे कि rahul gandhi कह रहे हैं कि नहीं माहौल हमें दिखाई दे रहा है, साफ दिख रहा है, 2024 में मोदी को लग धक्का मार के बाहर कर देंगे। आ, उधर दिग्विजय सिंह जी कह रहे हैं, इधर आपके गहलोत साहब कह रहे हैं। कांग्रेस जब इस तरह से आप लोग राजस्थान में, यदि विपक्ष का होना डेमोक्रेसी में बहुत ज़रूरी होता है, और आपके स्टेट में तो भी तो जैसे कुछ राज्यों में तब कांग्रेस और bjp के अलावा दूसरा कुछ है नहीं, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ यदि विशेष रूप से कहें, ये कोई मैसेज राज्य,
महंगा है।
एक मिनट मैं थोड़ा सा आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं। राजस्थान का एक जिला है गंगानगर, गंगानगर में एक सौ सोलह रुपये पचास पैसे, एक सौ सोलह रुपये पचास पैसे पेट्रोल, और मैं विश्वास करता हूं पूरे हिंदुस्तान में ये रेट कहीं पर नहीं है।
मैं वही वही कह रहा था, नहीं तो मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये मैसेज तो अपने जहां उनकी सरकार है, यदि राजस्थान में वो बेहतर प्रशासन देकर दिखा देते तो देश की जनता कहती कि नहीं मोदी से बेहतर हमारे पास विकल्प है। तो इस रूप से यदि हम दो तीन एक आध लाइन में यदि आप लोग बता पाएँ कि राजस्थान की जनता के रूप में आप लोग चूंकि वकील हैं, बहुत सारे क्लाइंट से मिलते हैं, चीज़ों को बहुत गहराई समझते हैं, और वकील तो एक ऐसा समाज है, आज़ादी में बड़ी भूमिका वकीलों की है, और खुल करके बात है, दूसरे सरकारी नौकरी दूसरे की तरह वो डरते नहीं हैं, खुल करके जो भी कहना रख, रखते हैं। राजस्थान में सरकार पाँच साल में कितना जनता को सुलभ कर पाई या जनता उससे संतुष्ट हो पाई है?
जनता तो अब आपके सवाल में जवाब भी है कि पाँच साल के अंदर उन्होंने क्या किया है, ये प्रदेश की पूरी जनता जानती है। कुछ नहीं किया, पूरी जनता को पता है, प्रदेश का एक एक व्यक्ति जानता है इन्होंने क्या किया है। इन्होंने सिर्फ और सिर्फ तुष्टिकरण किया है, भ्रष्टाचार किया है, युवाओं के साथ धोखा किया है, पेपर, पेपर लीक किया है।
पेपर लीक एक बड़ा मुद्दा है।
और आप बोल रहे हो कि ये, आ, जो पप्पू जी महाराज है वो कह रहे हैं कि हम लोग पेट्रोल सस्ता कर देंगे, तुम्हारी सरकार थी, राज्य में तुम्हारी सरकार थी, गुजरात सस्ता, हरियाणा सस्ता, पेट्रोल डीजल सस्ता है, महंगा है, और तो खाली बातें करनी है। अतः मोदी जी का विरोध नारा है। ने I N D I A करके ग्रुप क्यों बनाया? मोदी जी को हटाना है, बंधन क्यों बनाया मोदी? अरे तुम मोदी को क्यों हटाना चाहते हो? पूरा देश उस व्यक्ति के, इसी का विरोध है, विकल्प ही नहीं है उनके पास।
विकल्प क्या आपके पास?
उनको उनका सिर्फ एक ही कारण है, एक ही उद्देश्य है कि मोदी जी सत्ता से जाएं। क्यों जाएं? क्योंकि इनका विचार सर्वे भवन्तु सुखिनः का विचार है और कांग्रेस का विचार सर्वे भवन्तु सुखिनः का नहीं है। तो वो अपने विचारों के ऊपर कटिबद्ध हैं और इसलिए वो कुछ भी कहेंगे, कहते रहेंगे, कोई फर्क नहीं पड़ता। और इसलिए पब्लिक ने नाम भी उनको पप्पू जी दिया है।
<laughs>
2024 का आप बता रहे हैं कि 2024 में कैसे आने की सोच रहे हैं।
हाँ हाँ।
देश में गृह युद्ध वाली स्थिति ये पैदा करना चाहते हैं।
अच्छा।
इनके पास में कोई मुद्दे नहीं है। इनके पास में मुद्दे हैं कि मोदी जी ये कपड़ा पहनते हैं, मोदी जी ये खाना खाते हैं, मोदी जी हवाई जहाज़ में यात्रा करते हैं।
कल तो पनौती भी कह दिया।
मैं कह रहा हूँ इनके अलावा कोई मुद्दे हैं ही नहीं इनके पास में। इनके पास में आ, आ,
नहीं, एक मुद्दा और है भाई साहब, एक जातिवाद मुद्दा और नया लेके आए हैं।
ना वो सोशल इंजीनियरिंग कह रहा हूँ, इसके अलावा कोई यानी government के खिलाफ इनके पास में कुछ कहने के लिए कुछ भी नहीं है। अब ये चाहते हैं कि कम्युनिस्ट आते हैं ना, अब एक आ, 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 जैसे आपको ध्यान हो उन्नीस सौ फोर्टी नाइन में जब ये फोर्टी सेवन में जब देश आज़ाद हुआ था, उस टाइम कम्युनिस्ट पार्टी के महासचिव थे पीसी जोशी। वो सरकार जब हस्तांतरित की गई थी कांग्रेस को, तो वो रसिया गए थे, भाई हम इस सरकार पे कैसे काबिज हों।
हम्म
तो अब हालांकि सरकार में कम्युनिस्ट तो नहीं आ पाए, कई क्षेत्रीय पार्टियों को छोड़ के, पर इस कांग्रेस पे जरूर वो काबिज हो गए।
हम्म। कब की छोड़ सबके सलाहकार वही हैं।
आज सबके सलाहकार वही हैं और अल्टीमेटली जो कांग्रेस का कभी भी कम्युनिस्ट का डीएनए में भी कभी लोकतंत्र नहीं है। अब वो उनको गोली बंदूक बम ये चाहिए। अब वो बंगाल में आए उन्होंने बम बनाए, केरल में आए उन्होंने बम बनाए। तो ये अगर ऐसी संस्कृति के लोग अगर राजनीतिक दलों के माध्यम से सत्ता में अगर काबिज हो गए तो यहाँ राजस्थान की स्थिति भी वही केरला और बंगाल जैसी बना देंगे। तो हमास यहाँ भी बनेगा, क्यों इनका उद्देश्य यही है लोगों और किसी न किसी तरीके एन can percent vote लो।
बिल्कुल बनाने के divide डिवाइड एंड
मतलब कांग्रेस के अंदर कम्युनिस्ट घुस गया, यही सबसे ज़्यादा खतरनाक आपका
कांग्रेस कम्युनिस्ट बन गई है, अल्टीमेटली एक नक्सली संगठन हुई है। ओवरऑल अगर इसको आप बड़े स्तर पर आप देखें, आप देखें मोदी का विरोध ये किस स्तर पर करते हैं, मर्जा मोदी की ये नारे लगाते हैं।
हम्म
आप देश की एक लोकतांत्रिक तरीके से चुनी हुई सरकार को और चुने हुए प्रधानमंत्री को आप जिस वे में आप क्रिटिसिज्म करते हैं, लोकतांत्रिक तरीका नहीं है। और मोदी के काफिले को आप रोकते हैं, कौन थे वो लोग? वो कम्युनिस्ट भी थे, वो कांग्रेसी भी थे, वो छद्म भेष में आप नाम के कम्युनिस्ट भी घुसे हुए थे।
हम्म हम्म
आप किसी भी आ, आप आप देखें इनका क्रिटिसिज्म जगह, आप आप योगी के प्रति उन्होंने कई बार कोशिश कर ली, इवन मोदी की रैलियों में इन्होंने बम फोड़े हैं, तो इनको पता है।
हम्म
और यही आपके मणिशंकर अय्यर पाकिस्तान में जाके कहता है कि मोदी को हटाने के लिए हमारी हेल्प करो। अब वो कैसे हेल्प करेगा, उसका क्या वोट पड़ेगा क्या वहाँ
हमारी हेल्प।
इससे
हम्म हम्म
पर?
भाव पता पड़, इसी से भाव पता पड़ते हैं।
भाई उनका वोट नहीं पड़ेगा।
हम्म
वो किसी न किसी तरीके से इनको जैसे प्रधानमंत्रियों को मारते हैं, जैसे को बम फोड़ के और के, इनकी प्लानिंग बहुत बड़ी है। ये चाइना के आज आ, चाइना में गए सोनिया गांधी और rahul gandhi, उन्होंने एग्रीमेंट साइन किया। पब्लिक जानना चाहती है उस एग्रीमेंट में था क्या।
हाँ
आज भी कांग्रेस पार्टी उस विषय पे कभी भी कहीं भी किसी भी स्टेज पे बोलना ही नहीं चाहती।
हम्म
आज भारत के खिलाफ एग्रीमेंट था या कांग्रेस के पक्ष में एग्रीमेंट था या क्या था, उसके कंटेंट क्या थे एग्रीमेंट के, वो कभी भी सामने नहीं है। तो कहीं ना कहीं एक विषय मन में आम पब्लिक के रहता है कि ये जो कांग्रेस है ये वो कांग्रेस नहीं है जो भारत के जनमानस ने एक दूसरी कल्पना करके सोचा था, वो कांग्रेस नहीं है।
और आरजी ये बाहर दौड़ दौड़ हैं सर, किसी से मिल और
बहुत धन्यवाद।
क्रिटिसिज्म करते हैं।
जॉर्ज सोरोस का नाम तो मतलब हर इंसान को पता है कि जॉर्ज सोरोस जो फंडिंग कर रहे हैं, उन्होंने तो खुलेआम में भारत मोदी के खिलाफ चल रहा है पूरा मामला। बाहर आरजी जा रहे हैं, किसी मिलने के लिए भाग रहे हैं, बाहर जा रहे हैं तो इंडिया में दंगे हो रहे हैं, आग केरोसिन डला हुआ है, माचिस लगाने है, ये सब सारी चीज़ें ये इसी को अंकित करती है या इसी और इसी की तरफ बताती है कि ये 2024 से पहले सिविल वॉर कराने के अंदर अंदर खिचड़ी पका रहे हैं।
चलिए, तो ये था हमने समझने की कोशिश वकीलों की राय। बहुत बहुत धन्यवाद।